इस वीडियो में हम Formula Tab के डेट एंड टाइम फंक्शन में DATEVALUE फंक्शन और TIMEVALUEFUNCTION के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे DATEVALUE फंक्शन को जानेंगे। तो जो DATEVALUE फंक्शन होता है, ये जो हमने डेट लिखी होती है जो कि टेक्स्ट की फॉर्म में लिखी होती है, उसको यहाँ पे नंबर फॉर्म में चेंज करता है। तो ये जो डेट हमने यहाँ पे लिखी, ये एक टेक्स्ट की फॉर्म में है और हम इसको यहाँ पे नंबर देखेंगे कि इसका नंबर यहाँ पे कितना है। तो ये जो एक्सेल जो होता है, इसमें डेट जो ली होती है ये फर्स्ट जनवरी 1900 यहाँ से ली होती है। तो इसका जो नंबर आएगा यहाँ पे वन आएगा। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे डेट, ये देखो DATEVALUE नीचे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद टैब की प्रेस करेंगे, ये DATEVALUE यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद आगे दिए गया डेट टेक्स्ट, जो डेट हमने टेक्स्ट की फॉर्म में लिखी हुई है वहाँ पे क्लिक करेंगे। तो इस सेल पे क्लिक किया ए थ्री पे, ये ए थ्री सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये जो नंबर है यहाँ पे ये हमें शो करेगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो वन यहाँ पे आ गया। तो ये डेसिमल प्लेस है, इसको हम यहाँ पे डिक्रीज़ करते हैं। तो हम यहाँ पे नंबर ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे डिक्रीज़ डेसिमल यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डेसिमल यहाँ से चले जाएंगे। तो ये देखो ये जो हमने डेट यहाँ पे लिखी, इसका जो नंबर है यहाँ पे वन है। तो ये देखो स्टार्ट डेट जो है यहाँ से ली गई है। अगर हम एक भी डेट यहाँ से पीछे से लिखेंगे तो यहाँ पे एरर शो करेगा। तो इसको यहाँ पे करके देखते हैं। जैसे हम यहाँ पे लिखेंगे थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1899, तो यहाँ पे लिखेंगे तो ये हम ये डेट चेंज करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक किया और यहाँ पे हमने डेट चेंज की, थर्टी फर्स्ट लिखा, ये थर्टी फर्स्ट। इसके बाद यहाँ पे ये डेट लिखी और इसके बाद ये आगे ये भी चेंज करेंगे 899, ये हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे वैल्यू एरर यहाँ पे आ गई, क्योंकि ये जो स्टार्टिंग डेट है यहाँ से ली गई है। तो जो डेट हमने लिखनी है वो डेट जो है यहाँ से स्टार्ट करनी है और इस डेट तक हमने यहाँ पे लिखनी है, तभी जाके हमें यहाँ पे नंबर शो करेगा। इसके बाद अब हम यहाँ पे करंट डेट को लिखेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इसको डिलीट किया। इसके बाद यहाँ पे हम करंट डेट को लिखेंगे जो कि हमारे सिस्टम में चली हुई है। तो हम कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये डेट आ जाएगी। डेट आने के बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो ये नंबर वैल्यू अपने आप ही यहाँ पे शो करेगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे नंबर वैल्यू ये आ गई फोर फोर ज़ीरो थ्री नाइन। इसके बाद ये जो डेट हमने लिखी हुई है इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से लेके हमने यहाँ पे सेवन तक यहाँ पे टेक्स्ट फॉर्मेट बनाया हुआ है। तो ये जितनी भी डेट है ये टेक्स्ट फॉर्मेट में आएगी। ये देखो यहाँ से लेके ये सेवन तक इसको ड्रैग किया, ये थ्री से लेके सेवन तक हमने इसको टेक्स्ट फॉर्मेट बनाया था। तो ये जितनी भी डेट यहाँ पे लिखी हुई है ये टेक्स्ट फॉर्मेट में है। तो ये यहाँ पे DATEVALUE Formula के जरिए यहाँ पे हमें नंबर शो करवा रहा है। जैसे यहाँ पे एट रो पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक किया तो इसको देखेंगे कि ये किस फॉर्मेट में है। तो यहाँ पे होम टैब पे जाएंगे और नंबर ग्रुप में जाएंगे तो ये देखो ये जर्नल फॉर्म में है। तो अब ये जो एट रो है ये जो है यहाँ पे हमने फॉर्मेट सेलेक्ट किया हुआ है जर्नल फॉर्मेट। तो जब हम यहाँ पे DATEVALUE Formula यूज़ करेंगे तो यहाँ पे हमें वैल्यू एरर शो करेगा। ये देखो यहाँ पे हमने अगली डेट यहाँ पे लिखेंगे जैसे twenty eight seven twenty twenty, ये हमने यहाँ पे डेट लिखी। लिखने के बाद ये जो यहाँ पे फार्मूला लगाया हुआ है इसको यहाँ पे नीचे ड्रैग करेंगे। ये देखो यहाँ पे ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद यहाँ पे ये देखो ये जो एट रो में हमने डेट लिखी यहाँ पे वैल्यू एरर शो कर रहा है, क्योंकि ये जो डेट हमने लिखी हुई है जर्नल फॉर्म में थी, ये जो डेट है टेक्स्ट की फॉर्म में नहीं है, तो इसीलिए यहाँ पे हमें ये वैल्यू एरर शो कर रहा है। अगर हम इस डेट को टेक्स्ट के फॉर्मेट में चेंज करेंगे तो यहाँ पे ये हमें नंबर शो करेगा। अब हम इसको टेक्स्ट के फॉर्मेट में चेंज करते हैं तो ये टेक्स्ट के फॉर्मेट में हमने इसको चेंज किया, एंटर प्रेस किया तो ये देखो ये जो हमने यहाँ पे डेट लिखी हुई है इसका जो नंबर है यहाँ पे ये शो कर रहा है। इसके बाद हम ये चेक करना चाहते हैं इसकी जो डेट है ये कौन सी डेट है, तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, इन सभी को सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे होम टैब पे जाएंगे। होम टैब पे जाने के बाद नंबर ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे शॉर्ट डेट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो डेट हमने यहाँ पे लिखी थी यही डेट आगे यहाँ पे शो कर रही है। ये यहाँ पे लिखी थी ये यहाँ पे शो कर रही है। तो सेम जो डेट यहाँ पे लिखी थी वही डेट यहाँ पे शो कर रहा है। इसके बाद ये फॉर्मेट चेंज करना है तो इसको फिर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नंबर ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद लॉन्ग डेट यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो लॉन्ग डेट पे क्लिक करने के बाद ये देखो सेम डेट ये यहाँ पे शो कर रहा है। DATEVALUE फंक्शन के बाद अब हम यहाँ पे TIMEVALUEFUNCTION को करेंगे। तो TIMEVALUEFUNCTION भी DATEVALUEFUNCTION की तरह ही होता है।
जैसे ये जो हमने यहाँ पे टाइम लिखा हुआ है इसको भी यहाँ पे टेक्स्ट में चेंज किया हुआ है। तो इसको चेक करने के लिए ये देखो यहाँ पे हमने इस टाइम पे क्लिक किया तो ये देखो नंबर ग्रुप में जाएंगे, यहाँ पे ये टेक्स्ट फॉर्मेट में है। नीचे यहाँ पे क्लिक किया तो ये भी टेक्स्ट फॉर्मेट में है। अब हम इस टाइम को जो कि एक टेक्स्ट की फॉर्म में है इसको नंबर में चेंज करेंगे। तो नंबर में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखेंगे। इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे TIMEVALUE, ये TIMEVALUE नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आगे दिया गया है टाइम टेक्स्ट, तो जो टाइम हमने टेक्स्ट की फॉर्मेट में चेंज किया हुआ है वहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे हमें ये नंबर शो करेगा। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इसको नीचे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया तो ये देखो यहाँ पे हमें ये नंबर शो कर रहा है। अब हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये जो नंबर यहाँ पे आया हुआ है इसका कौन सा टाइम है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे नंबर ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे टाइम पे क्लिक करेंगे। ये टाइम पे क्लिक किया तो ये देखो जो टाइम हमने यहाँ पे लिखा हुआ था वो टाइम यहाँ पे आ गया। अब नीचे ये जो नंबर है इसका भी टाइम हम यहाँ पे चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके इसको नीचे ड्रैग करेंगे। तो जो हमारा कंप्यूटर होता है ये टाइम को देखने के लिए इस फॉर्मेट को नहीं देखता है, ये जो हमने आगे नंबर निकाले होते हैं उस फॉर्मेट को देखता है और उस हिसाब से ये टाइम को देखता है। तो इस वीडियो में हमने DATEVALUEFUNCTION और TIMEVALUEFUNCTION के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।